अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा नाम है अनुचाबडा आज के ट्यूटोरियल में मैं दिखाने वाली हूँ इस मॉब और सिल्वर आई मेकप का ट्यूटोरियल तो अगर आप इस वीडियो में इंट्रेस्टिड हैं तो बने रही है मेरे साथ और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे दीजेगा एक बड़ा सा थमसब और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सबसे फहले मैं अपने आइलिट्स को प्रिप्यार करूँगी इसके लिए मैं मेबलीन का फिट मी कंसीलर यूज़ कर रही हूं इससे मैं अपने आइब्रॉस के एजिस को भी क्लीन करूँगी और इसलिए अपने आइलिड्स पर अच्छे से ब्लेंड कर लोगी आप चाहें तो किसी आई प्राइमर का भी यूज़ कर सकते हैं बट मैं आज कंसीलर ही यूज़ कर रही हूँ इससे हमारे आई शाडो बहुत वाइब्रेंट दिखेंगे सबसे पहले मैं ये वाला कलर अपने ट्रांजिशन के लिए अप्लाई कर रही हूँ ये बहुत ही अच्छा आई शाडो पैलेट है इसके कलर बहुत पिगमेंटेड है और बहुत अच्छे से ब्लेंड होते है अब मैं ये मेबलेन का अपना ब्लश यूज़ कर रही हूँ इसे मैं एक पॉइंटेड ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से अपनी क्रीज लाइन में अपलाए करूंगी और इसी ब्रश से इसे ब्लेंड करूंगी इस कलर को मैं अपने आईस के आउटर कॉर्णर में भी ब्लेंड करूंगी अब मैं एक क्लीन ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से इन दोनों कलर को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ताकि कोई भी हार्श लाइन्स ना रहें नेक्स्ट मैं ये डाकेस मौविश कलर यूज करूंगी और इसके लिए मैं ये स्मॉल डिटेलिंग ब्रश यूज कर रही हूँ स्मॉल स्प्रोक्स में अपने आईस के कॉर्णर पर मैं एक वी शेप क्रियेट करूंगी आज मैं हेलो आई कर रही हूँ इसलिए मैं आईस के इनर पार्ट में भी एक स्मॉल वी शेप क्रियेट करूंगी और एक स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपनी क्रीज लाइन में यह मॉर्फी का ब्रश है इसका नंबर है 506 इन दोनों कॉर्णर्स को मैं आपस में कनेक्ट करूंगी और अपने लेट के सेंटर पोर्शन को मैं क्लीन रखूंगी अब मैं पैलेट में से यह वाइट कलर का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ और इसे अपने लेट के सेंटर पोर्शन में लगाऊंगी अपने ब्रश पर मैंने सेटिंग स्प्रे यूज़ किया है ताकि शिमरी कलर जो है अच्छे से वाइब्रेंट होकर दिखें और इस लिड कलर को कॉर्णर के साथ ब्लेंड करने के लिए मैं ये सेकिंड हाइलाइटर ले रही हूँ और एक स्मॉल आईशाडो ब्रश की हेल्प से इसे कॉर्णर के साथ अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अब उसी सिल्वर हाइलाइटर से मैं अपने ब्राव बॉन को भी हाइलाइट कर रही हूँ अब मैं मेबलीन की जेल आईलाइनर से वेंग क्रियेट कर रही हूँ टेप मेथट से वेंग क्रियेट करना बहुत एजी रहता है अगर आप बिगिनर हैं तो टेप मेथट ट्राइ करें आईलाइनर लगाना बहुत ही एजी हो जाता है अब मैं छोटे छोटे स्ट्रोक्स लगा रही हूँ और उसके बाद इन्हें आपस में कनेक्ट कर दूँगी ये लाइनर लगाने का बहुत ही इजी तरीका है ओफ कैमरा मैं अपना फेस मेकप करूँगी और उसके बाद अपना आई मेकप कम्पलीट करूँगी सबसे पहले मैं अपनी लोवर लैश लाइन पर फर्स ट्रांजिशन कलर को ब्लेंड कर रही हूँ इसके लिए मैंने स्मॉल पैंसिल ब्रश का यूज़ किया है और अब स्मॉल प्रश की हेल्प से दार्क मॉव कलर को अपनी लैश लाइन के बिल्कुल पास ब्लेंड करूँगी अब डिटेलर ब्रश की हेल्प से दार्क मॉव कलर को अपनी लैश लाइन के बिल्कुल नीचे पैक कर रही हूँ ताकि लोवर लैश लाइन इंटेंस दिखे अब मैं सेम जल लाइनर को अपनी वाटर लाइन पर लगा रही हूँ अब एक स्टिफ पैंसिल प्रिश की हेल्प से मैं इसे अपनी लोवर लाइश लाइन के साथ ब्लेंड कर लूँगी अब मैं सेम वाइट हाइलाइटर से अपने इनर कॉर्नर को भी हाइलाइट करूँगी अपने लाइश को करूँगी और इस पर मस्कारा लगाऊंगी आज मैं मेबलिन का बिक शॉट मस्कारा यूज कर रही हूँ इसके मैं दो कोट्स अप्लाई करूँगी क्योंकि आज मैं फॉल्सिस यूज नहीं कर रही हूँ यह है मेरा फाइनल लुक आई होप यह लुक आपको अच्छा लगा होगा इसे आप किसी भी स्पेशल ओकेजन पार्टी या इवेंट में क्रियेट कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे दीजेगा एक बड़ा सा थमसब और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मुझे दीजे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा यह लुक आपको कैसा लगा तो मैं चलती हूँ गाइस और आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में तिल देन टेक केर बाबाई